नमस्कार मित्रों आप देख रहें टीवी टॉन्टी नूज मैं हूँ आपके साथ असोग बर्मा अपने अपने छेत्रों की खबरों को देखनेंगे बने रहे हैं हमारे साथ अब सुरुवात करते हैं आज की ताया खबरें इस खबर के प्रयोजक हैं सांती ग्रूफ आफ इंस्टिटूशन अमवडा गोसाई की बजार आजमगड जिसके प्रबंदक हैं दीपकराई आजमगड में लोग जनसक पार्टी पिछला मती पिछला प्रकोष्ट के प्रदिस अदेख सियुमों सिल्पकार ने अपने सयोगीक साथ आज आजमगड में देश के ग्रिया मंत्री अमित्सा के प्रतम आगमन पर आजमगड को विक्सित करने के पत पर आगे बढ़ाने हु लोग जनसक पार्टी के तरफ से समर्पी थे सिल्पकार ने आए क्या कुछ का आपको सुनवाते हैं अजमगड जिले में राज विश्व इद्याले का सिला नियास के लिए तो क्या कहना चाहेंगे मैं आजमगड के इस पावन धर्थी पर माननी अमिस्ता जो हमारे देश के लाइन आड़ा ज्रीम मंत्री हैं मैं उनका तहे दिल से सुक्रिया और अभिनंदन स्वागत करता हूँ इस आजमगड नहीं बल्कि पुर्वांचल के गवरों की बात है कि देश के अजादी के बाद चंजीत और राम नरेस यादोजी के बाद कोई नेता आजमगड इस पुर्वांचल के लिए कोई सोचा तो राजक की सरकार के लोगों ने सोचा है मानि परधान मंत्री में मोदी ने सोचा है इस परदेश के उजय सुवी मुख मंत्री ने सोचा है और सिच्छा का मंदिप जो सारे अधिकारों को दिलाता है उसका सिला नियास करने जो हमारे बीच में ग्री मंत्री जी आया है मैं उनको बहुत-बहुत धन्वाद देता हूँ कि हमारे जनपत्क के नहीं पुर्वांचल को सम्मान बढाने का गवरोजो दिया है उसका पुर्वांचल की धरती उनका प्रडाम, उनका सम्मान आगमी 2022 के बिधान सभा में निश्चित रूप से बिज़ाई बना कर देगी और लोग जन सक्ती पार्टी इनके सहयोग में खड़ी है और खड़ी रहेगी मैं सिक्षात अपने बारें बिधान देता हूँ जै भीन, जै भारत, जै लोग जन सक्ती पार्टी जै रामिलास्त